आपको बता दें कि भारत की आधी से ज़्यादा आबादी रोज़ाना अपनी यात्रा ट्रेन से ही करती है। भारत के कई रेलवे स्टेशनों पर आपने कई तरह के बोर्ड टंगे हुए देखे होंगे। भारत में कुछ ऐसे रेलवे स्टेशन भी हैं जहां आपको फनी बोर्ड टंगे भी दिखते हैं, जिन्हें देखकर आपके चेहरे पर हंसी के साथ दिमाग में एक बात ज़रूर आती होगी कि कौन रखते होंगे ऐसे नाम। आज हम आपको भारत के कुछ ऐसे रेलवे स्टेशनों से रूबरू कराने वाले हैं, जिनका नाम सुनते ही आपके चेहरे की हंसी दोगुनी बढ़ जाएगी और आप अपनी हंसी को रोक नहीं पाएंगे। तो चलिए भारत के कुछ ऐसे रेलवे स्टेशनों का नाम जाने, जहां जाने पर आपकी आंखों में आंसू लाने वाली हंसी आ जाए। एक, सिंगापुर रेलवे स्टेशन, ओडिशा। ओडिशा के रायगढ़ जिले में स्थित सिंगापुर रोड जंक्शन ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां जाने पर आपको जबरदस्त हंसी आ सकती है। आपको क्या लगता है यहाँ पर रहने वाले लोगों के सींग निकलते हैं? दो, भैंसा रेलवे स्टेशन, तेलंगाना। यह रेलवे स्टेशन भारत के तेलंगाना के निर्मल जिले में स्थित है। जरा सोचिए, ऐसा स्टेशन जिसका नाम भैंसों से प्रेरित होकर रखा गया है। तीन, दारू रेलवे स्टेशन, झारखंड। झारखंड में स्थित दारू रेलवे स्टेशन एक ऐसा स्टेशन है जिसका नाम सुनकर हंसी तो आती है, दिमाग में यह भी आता है कि सबसे खास क्या होगा यहाँ पर और क्या यहाँ पर दारू फ्री में मिलती है। यह रेलवे स्टेशन झारखंड के हजारीबाग जिले में स्थित है। चार, पनौती रेलवे स्टेशन, उत्तर प्रदेश। पनौती मतलब तो आप जानते ही होंगे। जरा सोचिए यहाँ पर रहने वाले लोगों के बारे में, किसी कंपनी में इनकी नौकरी लगे और कंपनी का ही दिवाला निकल जाए। उत्तर प्रदेश में स्थित पनौती रेलवे स्टेशन काफी फनी रेलवे स्टेशन है। यह रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में स्थित है। पाँच, बीबी नगर रेलवे स्टेशन, हैदराबाद। बीबी नगर रेलवे स्टेशन हैदराबाद के बेहद करीब है। इस रेलवे स्टेशन का दौरा करने के बाद आप इसे अपनी जिंदगी में कभी नहीं भूल सकते। मुझे लगता है यहाँ बीवियों का राज चलता होगा, तो पति थोड़ा संभल कर जाए। छह, नाना रेलवे स्टेशन, राजस्थान। ये रेलवे स्टेशन राजस्थान के सिरोही जिले में है और उदयपुर के करीब है। आपको लग रहा होगा कि नहीं, ऐसा तो कोई स्टेशन हो ही नहीं सकता, लेकिन यकीन मानिए ये सभी स्टेशन मौजूद है। सात, बाप रेलवे स्टेशन, राजस्थान। ये स्टेशन राजस्थान में जोधपुर के पास है। माँ बाप, नाना नानी, भला कोई इन नामों से भी स्टेशन का नाम रखता है क्या? पर हाँ, रखते हैं। ये सभी स्टेशन इस बात के प्रमाण हैं।
ये तो हो गई घर परिवार के लोगों पर नाम रखने की बात, लेकिन लोगों ने तो जानवर तक को नहीं छोड़ा। आइए जानते हैं कुछ ऐसे स्टेशन के नाम जो जानवरों के नाम पर रखे गए हैं। आठ, काला बकरा रेलवे स्टेशन, पंजाब। काला बकरा नाम का रेलवे स्टेशन पंजाब के जालंधर में है। क्या लगता है आपको, क्यों रखा गया होगा इसका ये नाम? क्या यहाँ बकरों को आपस में लड़ाया जाता है या यहाँ के लोगों को बकरा पसंद है? नौ, बिल्ली जंक्शन, उत्तर प्रदेश। बिल्ली जंक्शन रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश के सोनभद्र ज़िले में आता है। ये नाम सुनते ही मेरे मन में जो सबसे पहला ख्याल आया वो ये था कि क्या लोगों की भाषा बिल्ली की भाषा है? क्या यहाँ सभी लोग मियाऊ मियाऊ करके बात करते हैं? दस, साली स्टेशन। इस नाम को सुनकर तो ऐसा लगता है कि बस साथ में जीजा नाम का और स्टेशन होता तो इस रेलवे पर जीजा साली की जोड़ी खूब जमती, किसी की नज़र न लगे। दरअसल साली नाम का ये स्टेशन जोधपुर ज़िले में डूडू नामक स्थान में स्थित है, जो उत्तरी पश्चिमी रेलवे के दायरे में आता है। अब ये नाम रखने वाले ही बताएँगे कि आखिर इन्हें इन नामों से क्यों बुलाया जाता है, क्या कहानी होगी इन नामों के पीछे। फ़िलहाल आप हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको इन सभी जगहों में से किस नाम ने ज़्यादा चौंकाया। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ।